Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
मेरा नाम डॉक्टर संजीव पी साहनी, मैं एक साइकोलॉजिस्ट, मनोवैज्ञानिक, ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में कार्यरत हूँ। आज मैं बात करना चाहता हूँ ये कोरोना पैंडेमिक, जिसको महामारी कहते हैं, उससे क्या हो रहा है आजकल। हम देख रहे हैं पिछले लगभग 32 दिनों से लॉकडाउन है, सभी educational institutions, schools, colleges, universities और सभी ट्रांसपोर्ट, ट्रैवल सब कुछ बंद है। जब हम सब लोग घर में रह रहे हैं तो मैं आज सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि हम लोगों को एक क्या हमारी मनो अवस्था है, क्या एक साइकोलॉजिकल स्टेट से हम गुजर रहे हैं। एक सबसे बड़ी जो पहली चीज है वो है anxiety. हम सबको हमारा एंक्शियस बिहेवियर है, हे मेरे को नहीं लग जाए कहीं, या मेरे पड़ोसी को तो नहीं कुछ हो गया, या ये कोई विदेश से आया है या किसी विदेश के कांटेक्ट में है, क्या मैं उस आदमी को मिल रहा हूं, या जहां से मैं सब्जी खरीद रहा हूं या दालें खरीद रहा हूं, क्या उस आदमी को तो नहीं हुआ। ये एक एंक्शियस बिहेवियर हम सब लोगों के दिमाग में लगातार चलता जा रहा है। उससे भावुक है, anxiety होगी। anxiety से हमारा हो सकता है हार्ट रेट बढ़े, हमारा हो सकता है हमारा रेस्पिरेशन, सांस लेने की क्रिया बढ़े, हो सकता है कि हमारे मसल्स के अंदर टेंशन हो आ जाए, हो सकता है जो electrical conductance of the skin होता है जिससे कि स्ट्रेस पैदा होता है, हो सकता है कि वो हमारा काफ़ी कम हो जाए, हो सकता है कि हमारी जो ब्रेन वेव्स हैं वो उस तरह से काम ना कर रहे हैं जो एक सामान्य तरीके से होनी चाहिए। सो, सबसे बड़ी चीज़ आज सब घर में anxiety सबको हो रही है। दूसरा एक और भी डर है कि मेरी क्या नौकरी तो नहीं चले जाएगी, मेरा क्या जो काम ऐसा है कि हो सकता है कि प्राइवेट में, सरकार वाले तो हिंदुस्तान में सुरक्षित समझते हैं और वो होंगे भी, पर जो लोग प्राइवेट काम कर रहे हैं, जो लोग किसी के लिए प्राइवेट काम कर रहे हैं, उनमें एक भावना ज़रूर आ रही है कि मेरी नौकरी कब तक चलेगी। एक फाइनेंशियल, मेरे पास पैसा कितना है, इस टाइम हर लोग सोच रहे हैं कि मेरे पास कितना है, मैं कितनी देर तक आराम से इसको यूज़ कर सकता हूं, वो भी एक इनसिक्योरिटी, असुरक्षा है। फिर हम देखते हैं कि बहुत सारे एक ख्यालात आते हैं, होपलेसनेस, मैं क्या करूं, और लोग सोचते हैं कि ये बड़ा ज़रूरी है कि यदि टाइम मिला है तो हम बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव हो जाएं। पैंडेमिक में कृपा करके प्रोडक्टिव होने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत सारा काम करना है, आपको लोगों को दिखाना है कि मैं तो अभी भी काम कर रहा हूं। जो भी किसी भी तरह के आपको इंस्ट्रक्शन मिलते हैं लॉकडाउन में, उस तरीके से हमको अपने आप को रखना है। ना हमको कोरोना होना चाहिए, ना हमको किसी को पास ऑन करना चाहिए। अब जब हम घरों के अंदर रह रहे हैं और जब 24 घंटे में से कम से कम 16 घंटे हम अपने परिवार के साथ बिताते हैं, ये स्वाभाविक है कि हम एक दूसरे से लड़ाई करेंगे, इरिटेट होंगे, फ्रस्ट्रेट होंगे, एक दूसरे को ज़्यादा नुक्ताचीनी करेंगे, तुमने ये क्यों किया, तुमने ऐसा अपना टॉवल को सूखने नहीं डाला, तुमने ये चीज़ गंदी कर दी। जो पहले हम ये चीज़ें इग्नोर करते थे, आज वो सब चीज़ों को हम कह रहे हैं कि हम ये तुम्हारी गलती है। ब्लेम गेम एक तरह की शुरू हो गई है कि ये, और उससे डोमेस्टिक वायलेंस भी आ गया है। बच्चों पर तो मैं ज़रूर कहूँगा कि अत्याचार भी हो रहा है। वो बेचारे कोरोना से डरे ना डरें, पर अपने माँ-बाप से डर के या लड़ाइयाँ कर रहे हैं। जो तो छोटे बच्चे हैं वो डरे हैं, बड़े बच्चे तो आर्ग्यू भी कर लेते हैं, तो फिर रिफ्ट होता है, फिर उसमें मन मुटाव होता है, फिर लोग उसको घरों में कहते हैं कि तुम मेरी इज्जत नहीं करते। सो ये चीज़ें आजकल सब घरों में चल रही है, ये हमको सबको पता है। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूँ और जो आप लोगों को पता नहीं। पर एज ए मनोवैज्ञानिक, एज ए साइकोलॉजिस्ट, मैं आपको कुछ चीज़ें सुजेस्ट करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बोलूँगा कि कम से कम आप लोग अपने गैजेट्स यानी कि मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, टेलीविज़न या जितने भी ये इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं जो इन्फॉर्मेशन हमें देते हैं, ये कम से कम यूज़ करें। मैं आपको एज ए मनोवैज्ञानिक कहूँगा कि व्हाट्सएप या फेसबुक, या मैं किसी को टारगेट नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि ये कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन डाल सकता है और वो इंफॉर्मेशन हम लोग जब देखते हैं तो ये सोचते हैं कि ये इंफॉर्मेशन हमेशा सच है और उस इंफॉर्मेशन को लेके हम और एंक्शियस हो जाते हैं। सो सबसे पहले मैं तो ये रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप इंफॉर्मेशन ये डिजिटल मीडिया या सोशल मीडिया से ले रहे हैं, उसकी पुष्टि ज़रूर करिए, उसको देखिए कि ये क्या साइंटिफिकली वैलिड है, रिलायबल है, तभी उसके ऊपर आप चलिए। तो मेरा पहला ये है कि आप कम से कम आप सोशल मीडिया पे रहें। दूसरा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आती है टेलीविज़न से, न्यूज़पेपर से, पड़ोसियों से कि वहाँ पे ये हो गया, और वो फिर हम क्या करते हैं, क्योंकि समय बहुत ज़्यादा है, टेलीफोन से या लोगों को मिलके हम बताते हैं कि ये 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 चीज़ें हो रही हैं। एक तो इन्फॉर्मेशन ग्रहण करना और एक इन्फॉर्मेशन पास ऑन करना में हम लोग बिजी हैं, जो कि हमारी मनोवैज्ञानिक अवस्था को भी खराब करता है। ये ज़रूरी है ग्रहण भी कम करो और आप आगे पास ऑन भी ज़्यादा मत करिए। सबसे बड़ी बात जो मैं हमेशा कहता रहा हूँ, नॉर्मल टाइम पे भी बच्चों को अपनी ज़िंदगी जीने दो। माँ बाप से एक रिक्वेस्ट है, वो बच्चों से इंटरफेरेंस ना करें। बच्चों को ये ना कहें कि ये कर, ये ना कर, जिसको हम डूज एंड डोंट्स बोलते हैं। यस, यदि बच्चा अपने आप को किसी भी तरह का खतरा मोल ले रहा है, वहाँ पर ज़रूर कहिए, पर नॉर्मल रूटीन पे कुछ मत कहिए। यदि आपकी अवस्था आजकल थोड़ी सी anxiety की तरफ है तो बच्चे की भी है। बच्चा ना खेल रहा है, ना लोगों से मिल रहा है, उसकी भी वही अवस्था है जो आपकी अवस्था है। हम बहुत सारी चीज़ें घरों में कर सकते हैं कि हम सब लोग मिलके रोज खेलें। अब खेलने के लिए लूडो से लेके, आप मोनोपोली से लेके, आप कोई भी एजुकेशनल गेम्स, वो उसके लिए आप सोशल मीडिया पे जाके डाउनलोड करके वो आप खेलेंगे सारे लोग। उससे क्या होगा कि आपकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़, यानी कि मेरी क्षमता की अटेंटिविटी, विजिलेंस, रैशनैलिटी, लॉजिक, ये सारे जो ब्रेन के फंक्शंस होते हैं वो उससे बढ़ेंगे भी। माँ बाप से एक और निवेदन है कि जो बच्चों को बोला जाता है हर समय पढ़िए पढ़िए पढ़िए, यदि ये दो तीन चार महीने जब तक कोरोना वायरस चल रहा है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप इतना ज़्यादा करेंगे तो बच्चे को अवर्शन भी हो सकता है। बच्चा नहीं चाहेगा कि वो हर टाइम इस टाइम पे जब वो अपनी एनर्जी को ड्रेन आउट नहीं कर सकता, वो इतना अभी पढ़ने को पसंद भी नहीं करेगा और माँ बाप उसके लिए जोर भी ना लगाएं। मैं आपसे आखिरी रिक्वेस्ट ये करूंगा कि घर के अंदर ही रहकर आप ऐसे ऐसे व्यायाम करें, ऐसे ऐसे आप बच्चों के साथ बोलें कि एक्सटेम्पोर सब बच्चे बोलो किसी भी टॉपिक के ऊपर। जब बच्चा एक किसी चीज़ के ऊपर बोलता है या कोई भी व्यक्ति किसी चीज़ के ऊपर बोलता है और वो आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूव करता है, तो सेल्फ कॉन्फिडेंस से सेल्फ एस्टीम भी आएगी। आप देखोगे आपको अच्छा लगेगा। ये ज़रूरी है कि हम घर में बूढ़े हैं, बच्चे हैं, सबकी सुनें, उनको इनकरेज करें कि वो बोलें। जैसे घरों में बूढ़े लोग अपनी पुरानी बातें बताने में बड़े पसंद करते हैं। सो उस चीज़ में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उनकी भी सुनिए। आप अपना पेशेंस, टॉलरेंस और आपका जो धैर्य है उसको बढ़ाने की कोशिश करिए और इसको हम सब मिलकर इस कोरोना वायरस को हम फाइट करें इसके अगेंस्ट, ना कि डर के बैठ जाएं और हम हर टाइम चिंता करें। यही मेरी आप लोगों से निवेदन है। Thank you.